हेलो फ्रेंड, आज मैं आपके साथ एक स्लीव्स की डिज़ाइन शेयर करूंगी। स्लीव्स का लेंथ मैंने लिया है सिक्स इंच और साढ़े तीन इंच नीचे मार्क करके इस तरह से बैक आर्मोल और फ्रंट आर्मोल को कट कर लेना है। स्लीव्स राउंड का आधा लेना है तो मैंने लिया है सेवन इंच प्लस डेढ़ इंच मार्जिन। अब मैं लाइनिंग के फैब्रिक को साइड पे रखना है और मेन फैब्रिक मैंने साढ़े तीन इंच कट कर लिया है और एक मैंने गोल्डन कलर फैब्रिक भी लिया है, ये भी मैंने साढ़े तीन इंच चौड़ाई में ही मैंने कट कर लिया है। अब रेड कलर फैब्रिक के राइट साइड के ऊपर, ये मेन फैब्रिक के राइट साइड के ऊपर ये ये दोनों के ही राइट साइड अंदर के तरफ रखना है। इस तरह से रखना है, दोनों के सीधे साइड अंदर के तरफ रख के आधा इंच का मार्जिन देके इसके ऊपर सिलाई लगा लेना है। तो पहले इसके ऊपर आधा इंच मार्जिन देके सिलाई करना है और फिर इसको खोल के इसके ऊपर प्रेस स्टिच कर लेना है। तो ये मार्जिन लाल फैब्रिक के तरफ रख के मैं इसके ऊपर सिलाई लगा ले रही हूँ। अब मैं डिज़ाइन बनाने के लिए मैंने ढाई इंच चौड़ाई में मेन फैब्रिक का एक स्क्वायर पीस फैब्रिक लिया है और इसको दो बार इस तरह से ट्रायंगल में फोल्ड करना है। फोल्ड करके इसके ऊपर सिलाई लगा लेना है। तो इस तरह से ट्रायंगल में फोल्ड करके दो बार फोल्ड करके सिलना है। तो इस तरह से बहुत सारे ट्रायंगल को बना लेना है। अब नीचे के तरफ जो फैब्रिक, फैब्रिक को कट करके सीधा कर लेना है। इस तरह से कट करके फैब्रिक को सीधा कर लेना है। अब मैंने रेडीमेड जो डोरी होता है वो मैंने लिया है और इसको इस तरह से लूप के तरह फोल्ड कर लेना है। फोल्ड करके ये ट्रायंगल के ऊपर रख के सेंटर पे रख के इसके ऊपर सिलाई लगा लेना है। तो ये डोरी को इसके बीच में इस तरह से रखना है, रख के सिल लेना है। इस तरह से सभी ट्रायंगल के ऊपर ये डोरी को रख के सिलना है, लूप के जैसे बना के इसके ऊपर सिलाई लगा लेना है। और ये जो एक्स्ट्रा जो डोरी को कट कर लेना है। तो इस तरह से डिज़ाइन को बना लेना है।
अब दोनों स्लीव्स को एक के ऊपर एक इस तरह से रखना है। दोनों के रॉन्ग साइड अंदर के तरफ रख के इस तरह से बीच से फोल्ड कर लेना है और इसके ऊपर लाइनिंग के फैब्रिक को रखना है और बैक आर्म होल से लेके इसको कट करना है। फ्रंट आर्म होल ये ज्वाइन करने के बाद मेन फैब्रिक और लाइनिंग के फैब्रिक ज्वाइन करने के बाद फ्रंट आर्म होल को कट करना है। अब एक स्लीव्स को लेना है और एक को साइड पे रख रही हूँ अभी, और दोनों साइड से डेढ़ इंच मेजरमेंट करके दोनों साइड मार्जिन का लाइन को मार्क करना है। मार्क करके अब डिज़ाइन को रखना है। तो डिज़ाइन के सीधे साइड इसके अंदर की तरफ रखना है। इस तरह से रख के आधा इंच का मार्जिन देखिए इसके ऊपर सिलाई लगाना है और एक डिज़ाइन के ऊपर दूसरे डिज़ाइन इस तरह से रखना है और डिज़ाइन के सीधे साइड ये मेन फैब्रिक के सीधे साइड के तरफ रहना चाहिए और इस तरह से रख के एक के बाद एक ये डिज़ाइन को अटैच कर लेना है। इस तरह से एक के बाद एक को ये डिज़ाइन को रखना है। अब इसके ऊपर लाइनिंग के फैब्रिक को रखना है। लाइनिंग के फैब्रिक को रख के आधा इंच का मार्जिन देके जिस तरह इसके ऊपर सिलाई लगाना है। तो पहले सिलाई के ऊपर ही ये दूसरा सिलाई करना है। अब सिलाई करने के बाद लाइनिंग के फैब्रिक को इस तरह से खोल के इसके ऊपर प्रेस स्टिच कर लेना है। प्रेस स्टिच करने के बाद ये पूरा लाइनिंग के फैब्रिक पीछे की तरफ पलट लेना है और फिर इसके ऊपर टॉप स्टिच कर लेना है। और अब लाइनिंग के साथ मेन फैब्रिक को अटैच कर लेना है। तो इसको अच्छे से सेट करके सेट करके इसके ऊपर सिलाई लगा लेना है। अब जो एक्स्ट्रा मेन फैब्रिक निकला हुआ है इसको कट करना है और फ्रंट आर्म होल को भी कट कर लेना है। अब मैं इसके ऊपर लेस को अटैच करूँगी। तो लेस को इस तरह से रखना है। पहले लेस के एक साइड पे सिलाई लगाना है, फिर इसके दूसरे साइड में सिलाई लगा लेना है। इस तरह से इसके ऊपर भी ये लेस को अटैच करना है। पहले एक साइड में सिलना है और फिर दूसरे साइड में सिल के सिल लेना है, सिल के लेस को अटैच कर लेना है।
अब मैं ये डिज़ाइन के बीच में ये मोती को अटैच करूँगी। तो इस तरह से मोती को अटैच करना है। इसके बीच में एक मोती रखना है, रख के यहाँ पे सिलाई लगाना है। तो जिस तरह से मैं सिलाई कर रही हूँ इस तरह से इसको सिलाई करके इसको अटैच करना है और फिर इसके बीच पीछे गांठ लगा लेना है। फिर इसी तरह से ही दूसरे ट्रायंगल के ऊपर भी ये मोती को अटैच कर लेना है। इसी तरह से सभी ट्रायंगल के ऊपर ये मोती को अटैच कर लेना है। इस तरह से सभी ट्रायंगल के ऊपर अटैच करना है। तो मैंने सभी ट्रायंगल के ऊपर ये मोती को अटैच कर लिया है। तो फ्रेंड्स, यह है इसका फाइनल लुक। फ्रेंड्स, आपको अगर मेरा ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल बटन को भी प्रेस कर लीजिएगा। Thank you.